दोस्तों, मैं dr Ashwani Bassan, veterinary surgeon Jammu से। आप सभी को मेरी तरफ से आदाब, सत श्री अकाल। आज मैं आपके सामने एक नया केस लेके आया हूँ, complications of external fixators for management of fracture in bovines. मतलब ये है कि जो जानवरों की जो हड्डी टूट जाती है, आगे वाली पैर की या पीछे वाली पैर की, जब हम उसको एक्सटर्नल fixator लगा के जोड़ने की कोशिश करते हैं तो उसके बाद उसको क्या कॉम्प्लिकेशन आती है, आज का ये केस है। आप देखो वीडियो में आप, आपको एक एचएफ नस्ल की हीफर दिख रही है, बछिया जिसको हम बोलते हैं। एज़ पर ओनर इसकी उम्र तेरह महीने है। वीडियो में आप देखो ये पैडलिंग कर रही है क्योंकि इसको पेन काफ़ी ज़्यादा है, ये दर्द से दर्द दर्द इसको इतना ज़्यादा है कि ये दर्द सहन नहीं कर पा रही है। और ओनर ने बताया है कि एक महीने पहले काफ़ी ज़्यादा थंडर स्टॉर्म आया था, जिसकी वजह से जो सीमेंट का पिलर था वो इसके ऊपर गिर गया, जिसकी वजह से इसकी जो आगे वाली फोर लिम्ब है उसको मिड मेटाटार्सल का फ्रैक्चर हुआ था। और उसके बाद इन्होंने इसका काफ़ी ट्रीटमेंट करवाया। ये हमें बता रहे हैं कि इन्होंने डॉक्टर से प्लास्टर लगवाया था ब्लू कलर का, और बाद में ये बोलते हैं कि हफ्ते के बाद काफ़ी ज़्यादा पेन महसूस करने लगी, उस टांग को ये काफ़ी ज़्यादा हिलाने लगी। फिर आप ये डॉक्टर के पास लेके गए, उन्होंने उसको रिमूव कर दिया। उसके बाद उन्होंने इसको एक्सटर्नल फिक्सेटर्स लगाए। आप देखो ये क्वाड्रिलेटरल एक्सटर्नल fixator है, जिसमें एक, दो, तीन और ये चार, जिसमें चार एंगल से पिन्स, पिन को बोन में इंसर्ट किया जाता है और एक्सटर्नली करते हैं, बाहर से करते हैं। दो तरह की फिक्सेशन होती है, एक इंटरनल होती है, एक एक्सटर्नल होती है। इंटरनल में हम हड्डी के, हड्डी को जोड़ते हैं, अंदर उसके अंदर प्लेट डालते हैं या फिर रॉड डालते हैं और बाहर से स्किन को बंद कर देते हैं और किसी को नहीं पता चलता कि हड्डी को अंदर से कैसे जोड़ा गया है। ये है एक्सटर्नल, हड्डी को जोड़ा है, बाहर से जोड़ा है, तो इसकी काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेशन रहती है। आप देखो कि अब ये जो बच्छी है, ये हीफर जो है, फीमेल काफ है जो ये, ये काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन में है। ओनर की कंप्लेन है कि बाकी जो तीन इसके लिम्स हैं उसके ऊपर ये अभी उठ नहीं पा रही है। आप देखो ये राइट साइड बैठी हुई है, लेफ़्ट साइड जो होता है वो पेट होता है, इसका पेट भी काफ़ी फूल रहा है।
ये इसका र्यूमन है, काफ़ी डिस्टेंडेड है। जब र्यूमन डिस्टेंड हो जाता है तो एनिमल को सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। पीछे आप देखो गोबर इसका अपने आप ही निकल रहा है, क्योंकि इतना ज़्यादा प्रेशर है, उसकी वजह से ये गोबर करने में इसको प्रॉब्लम हो रही है। दूसरी बात है कि हम ओनर को अप्रिशिएट करते हैं कि उन्होंने इसके लिए एक पंखे का भी इंतज़ाम किया ताकि गर्मी का मौसम है, जुलाई का महीना है, कि इसको जो गर्मी से राहत मिले थोड़ी। तो हम ओनर को काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं कि जिन्होंने इतनी सारी सुविधाएँ इस बशी के लिए रखी हैं ताकि इसकी बशी जो है वो ठीक हो सके। तो हम उसको इस चीज़ के लिए अप्रिशिएट करते हैं। बट दूसरी तरह से हम ये भी आप देखो वीडियो में कि अब इसकी कंडीशन इतनी क्रिटिकल है कि ये जो हड्डी इसकी टूटी थी जिसको एक्सटर्नली जोड़ा गया था डॉक्टर के ज़रिए, बट अभी यहाँ से लग रहा है कि इसका जो है हड्डी का जुड़ना बहुत ही नामुमकिन है और मुश्किल है। आप देखो जो नीचे वाला ये हिस्सा है, बिल्कुल इसको सेंसेशन नहीं है, ये बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। हड्डी जो है वो एक्सपोज्ड है और जो मसल है वो गायब हो चुका है, नेक्रोस्ड हो चुका है, मसल मास बिल्कुल नहीं है। आप देखो इसको, हड्डी बिल्कुल एक्सपोज हो गई है। और ये जो जॉइंट है इसका नी जॉइंट है जिसको हम घुटना बोलते हैं, वो भी इसका फिक्स हो चुका है। अब मैं कोशिश कर रहा हूँ इसको कि ये सीधी हो जाए इसकी टांग, बट ये टांग सीधी नहीं कर पा रही है। जब भी मैं इसको कोशिश कर रहा हूँ सीधी करने की, ये पेन पेन महसूस कर रही है। आइज़ भी इसकी अंदर को है, डिहाइड्रेशन काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि काफ़ी दिनों से बैठी है, पानी कम पी रही है, खाना कम खा रही है, तो कंडीशन काफ़ी क्रिटिकल है। तो हमें लग रहा है कि अब इसका बच पाना मुश्किल है, ऊपर वाले के सहारे ही है जब तक ये जिएगी, क्योंकि इस केस में हम और कुछ नहीं कर सकते। हाँ, एक ऑप्शन हमारे पास है कि हम ये जो लिम्ब इसकी जो टांग फ्रैक्चर है उसको हम ऊपर से उसकी उसको काट दें और इसको हम बोलते हैं लिम्ब एम्पुटेशन, ताकि जो उसकी बाकी टांगें हैं वो तीनों बच सकें और ये अपनी टांगों पे खड़े होके अपना जीवन आगे चला सके। बट प्रॉब्लम ये है कि ओनर ने बताया है कि ये बाकी तीनों टांगों पे भी पिछले तीन दिन से खड़ी नहीं हो पा रही है। तो उस केस में अगर हम इसकी टांग को काट देते हैं, एम्पुटेट कर देते हैं, तभी भी अगर ये तीन बाकी तीन टांगों पे खड़ी नहीं होगी तो उसका हमारा ऑपरेशन करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं आपको इस वीडियो से यही बताऊंगा, जो भी इस वीडियो को देखेंगे, जितने भी मेरे व्यूअर्स होंगे, उनको ये मैं ये बताऊंगा कि आपके पास अगर ऐसा कोई केस आता है, आपकी किसी जानवर की एक्सीडेंटल तरीके से कहीं कोई टांग टूट जाती है नीचे से या ऊपर से, तो इमीडिएटली आप अपने जो इलाके के अच्छे डॉक्टर हैं आप उन, उनकी सलाह लीजिए और इमीडिएटली कोशिश आपने ये करनी है, अगर हड्डी टूट गई है आपको उसी टाइम वहाँ पे कपड़ा बांधना है ताकि वो जो हड्डी है वो और ज़्यादा डैमेज ना करे मसल को। और कोशिश करनी है कि वहाँ ज़ख्म ना हो। और अच्छे डॉक्टर की सलाह लेके कोशिश करनी है कि आप वाइट प्लस्तर लगाइए, क्योंकि वाइट प्लस्तर के फ़ायदे ये हैं कि उसको हम जब वो ख़राब होता है उसको इमीडिएटली हम रिमूव करके नया लगा सकते हैं और उसको हम चेक भी कर सकते हैं। तो उसकी वजह से आप अपने एनिमल को सेव कर सकते हैं। अब जैसे ओनर ने बताया है कि ये बाकी तीन टांगों पे नहीं खड़ी हो पा रही है, उसका एक कारण ये है कि जैसे इसको लेफ़्ट वाली टांग में फ्रैक्चर था तो इसने तो वेट अपनी राइट वाली जो आगे वाली टांग उसके ऊपर डालना था तो वो ज़्यादा वेट उसके ऊपर डाल डाल के कभी कभी जो जॉइंट होता है वो बेंड होना स्टार्ट हो जाता है। तो ओनर की कंप्लेन है कि ये जो जॉइंट था इसका फेटलॉक का वो टेढ़ा हो गया था। और आप देखो इसको भी ज़ख्म है यहाँ पे, स्वेलिंग है काफ़ी, तो इसको पेन है इस इस टांग में भी, जिसकी वजह से ये अब इस टांग पे भी वेट बेयरिंग नहीं कर रही है। तो अल्टीमेटली ये है कि इसको का एक महीने से फ्रैक्चर है और पिछले सात आठ दिन से ये बैठी हुई है, तो बाकी कॉम्प्लिकेशन भी इंटरनल आ जाती हैं, लीवर कंप्रोमाइज़ हो जाता है और जितने भी इंटरनल आर्गन है वो कंप्रोमाइज़ हो जाते हैं, तो उसकी वजह से भी एनिमल का उठ पाना बड़ा मुश्किल होता है। तो इसका जो अब प्रोग्नोसिस है वो बड़ा ग्रेव है, बच पाना इसका काफ़ी मुश्किल है। तो हम कोशिश करेंगे कि ऊपर वाला इसको जल्दी मुक्ति दे ताकि ये अपना ये जो जीवन है ये जल्दी से इसको। Thank you so much. अगर किसी को वीडियो अच्छी लगी हो तो वो इसको लाइक कीजिए और बाकियों में शेयर कीजिए।